गुदिविंडिन फ्रेंग्स आज की वीडियो में मैं आपको पंजाब नेशनल बैंक की मोबायल बैंकिंग एप से रिकरिंग डिपोजिट कैसे बना है उसके बारे में बताऊंगा तो फ्रेंग्स यहां पर रिकरिंग डिपोजिट यानि एवरी मन्थ आपका इंस्टॉलमेंट रहेगा यानि आपको 1000 यानि जो भी इंस्टॉलमेंट रहेगे वो एवरी मन्थ को पर्टिकुलर डेट को आपके सेविंग अकाउंट से कटके वो रिकरिंग अकाउंट में चले जाएंगे और उसमें friends आपको fixed deposit का जो interest rate रहेगा वह interest rate वहाँ पर मिलेगा तो मेरे इसाब से recurring deposit एक अच्छा अपसन है आपके savings के लिए ओके तो चले friends सबसे पहले ये पंजाब national bank की mobile banking app login कर लिए के उसके बाद friends देखिये open fdrd के उपर click करेंगे उसके बादिखो यहाँ यहाँ पर click करेंगे tabs . उसके बाद बेख जाएंगे उसके बाद यहाँ पर टिक करेंगे . comes and conditions, okay, उसके बाद करेंगे continue, यहाँ पर दिखें फ्रेंस deposit scheme के यहाँ पर down arrow पर click करेंगे, यहाँ पर दिखें general and PNB staff, यानि यहाँ पंजाब national bank के staff है, employee है तो Punjab national bank start करेंगे, अगर नहीं है तो general के पर click करेंगे, यहाँ पर friends amount डालेंगे कि every month आपको कितना amount कटवाना है तो कि मैं यहाँ पे 500 डालता हूँ उसके बाद कितने year के लिए recurring deposit बनीगी तो यह मैं बनाता हूँ one year and two month के लिए तो कर दिया यहाँ पे उसके बाद देखे फ्रेंज यहाँ पे account opening date जैसे कि आज की date है कि आज है 10 नवंबर तो 10 नवंबर आ गया इसके बाद debit account के कौनसे account से कि यह वाला जो आपका saving account है यह चूज कर लेंगे कि saving account से वो आपका जो 500 डुपीज every month कर लेगा और यहाँ पे दिखे फ्रेंज रिटेंड नॉमिनी डिटेल्स ओप selected यानि आपका जो यह वाला जो account है उसका जो नॉमिनी है वह यहाँ पे automatically pick कर लेगा यहाँ पे yes करेंगे कि retain नॉमिनी details of selected operative account तो yes करेंगे अगर no करेंगे तो आपको दूसरा नॉमिनी वहाँ पे add करना होगा तो यहाँ पे फ्रेंज ओल्री नॉमिनी है तो वही रखेंगे तो अच्छा रहेगा उसके बात friends देखेंगे do you want to schedule installment यानि आपको वह schedule पहले से उसका instruction देना है तो वह कर सकते है तो उसके पर yes करेंगे do you want to schedule installment तो yes date on which you want to make payment तो यह आपने schedule तो कर रिया तो हर मैने की कौनसी date को वह कटना चाहिए तो कि आपकी salary अगर एक तारिक को होती है तो दो यहाँ पे select कर लेंगे कि एक को salary होगी तो दो तारिक को वह पाट जाएगा पैसा उसके बाद दिखेंगे friends view interest latest interest rate उसके पर click करेंगे तो आपको latest interest rate पता चलेगा कि आप उसके इसाब से अपना duration share कर सकते हो यहाँ पे friends मैंने वह link को पर click कर दिया इसके बाद देखते कि कि किस में अपने को यहाँ पर फ्रेंग्स यह टेबल दिया है उसमें आप देख सकते कि किस particular यानि कौन से पिरियड में आपको अच्छा interest rate मिल रहा है तो यहाँ पर मैं अप्रॉक्सिमेट यह मैंने one year and two month डाल दिया उसके बाद यहाँ पर कैलकुलेट maturity value यहाँ पर यह भी calculate कर सकते हो कि आप आपको maturity पर कितना amount मिलेगा recurring deposit पर यहाँ पर देखे फ्रेंग्स यह माई कल्कुलेटर है फिक्ट डिपोजिट कल्कुलेटर है recurring deposit कल्कुलेटर है तो यहाँ पर calculate करके आप अपने हिसाब से भी डाल सकते है उसके बाद फ्रेंग्स यह सारी की सारी चीजे मेंने डाल दिये इसके बाद करता हूं continue यहाँ पर देखे फ्रेंग्स प्री कंफर्मेशन पड लेगें एक बार कि deposit scheme है RD new amount 500 रुपीज है और अभी interest rate मिल रहा 6.30 उसके बाद यहाँ पर फ्रेंग्स सब्मिट को पर क्लिक करेंगे यहाँ पर उसके बाद फ्रेंग्स कंफर्म यॉर रिक्व एंटर कर दिया उसके बाद करता हूं confirm ओके फ्रेंट्स यहाँ पर एंटर वन टाइम पासवर्ड वो वन टाइम पासवर्ड एंटर करेंगे तो आगया 412335 उसके बाद करेंगे confirm तो फ्रेंट्स यहाँ पर देख सकते यॉर रिक्वेस्ट इस सब्मिटेट सुक्सेस्पुली रेफ्रेंस आईडी इस यह रेफ्रेंस आईडी आया और डिपोजिट एकाउंट ओके यह डिपोजिट एकाउंट आपका एक नया नंबर आया एकाउंट नंबर ओके और मैचुरेटी अमाउंट आपको मिलेगा 7,280 ओके और इंट्रेस रेट है 6.30 और मैचुरेटी डिट भी यहाँ डिस्प्ले कर दीगी है यहाँ पर दस एक दोजार चोबिस तो फ्रेंज आपकी एक रिकरिंग डिपोजिट यहाँ बन गई उसकी अभी रिसी आपको यहाँ पर मिल गई है उसको फिर यहां से प्रेंज आपको यहाँ पर निकाल सकते हैं तो फ्रेंज ऐसे आप गर बेठे मोबाइल बेंकिंग के जरिए रिकरिंग डिपोजिट ऐसे बना सकते हैं